अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome back to another vlog. आज का Vlog का सीन कुछ ऐसा है कि आज के Vlog में आपको भाई आपको दिखाने लगा है Daihatsu Move Custom top of the line गाड़ी है। बहुत सारे ऑप्शंस है इसमें, प्रॉपर डिटेल से दिखाते हैं आपको। पहले तो आप इसका कलर चेकआउट करो ना यार, इतना कोई खूबसूरत कलर है भाई। बाकी मुझे आपने कमेंट सेक्शन में बताना है आपको ये कलर किस तरह का लगा है। भाई ये जो ब्लू है ना, इलेक्ट्रिक ब्लू, यार दिल ले गया आपके भाई का, इतना ज़्यादा खूबसूरत, इतना ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है। आप चेकआउट करो, आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको ये कलर किस तरह का लगा है। सबसे पहले आते हैं इसके हेडलैम्प की तरफ, तो भाई आप देख सकते हैं एलईडी की भरमार है। आपको ज़रा मैं इसके हेडलैम्प ऑन करके दिखाता हूँ, आपको तभी समझ आएगी। चलो भाई ऑन हो जाए यहाँ से, यहाँ से हैजल लाइट भी ऑन कर लेते हैं ताकि आपको ज़रा प्रॉपर डिटेल से नज़र आ जाए। ये आप चेकआउट करो, एलईडी हेडलैम्प्स है इसके, डीआरएल आपको यहाँ पे मिल जाएगी, क्रोम के हाईलाइट्स इसकी हेडलाइट में मौजूद है। बाकी इसकी फ्रंट ग्रिल की तरफ आते हैं, क्रोम में मौजूद है, सेंटर में आपको Daihatsu का लोगो मिल जाएगा। नीचे आते हैं तो नीचे आप चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे कैमरा नजर आ रहा है, ठीक है, फ्रंट फेसिंग कैमरा इसमें मौजूद है। उसके साथ एक की ग्रिल देखो काफी ज्यादा डिफरेंट है, मैट ब्लैक फिनिश में है और सेंटर में आपको ये आप कह सकते हो कि पियानो ब्लैक का भी थोड़ा सा टेक्सचर दिया गया जो कि काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। नीचे भी आपको दिया गया जो कि इसकी स्पोर्टीनेस को इंक्रीज भी कर रहा है। बाकी नीचे फॉग लैंप और यहाँ पे साइड पे जो ये आपको क्या कहते हैं मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है जो कि इसके फॉग लैंप को भी कवर कर रहा है, काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है ये भी। इसके अलॉय व्हील्स की तरफ आते हैं, आप इसके अलॉय व्हील का डिजाइन भी देखते हो, 14 इंच के अलॉय व्हील्स हैं और लो प्रोफाइल टाइल्स हैं जो कि बहुत ज्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं। बाकी आप चेकआउट करो, फुल मतलब बहुत ही ज्यादा अलॉय व्हील्स के साथ इस गाड़ी की लुक उठ रही है। इसके ओ की तरफ आते हैं तो आप इसकी ओ आर चेकआउट कर सकते हो। मैट ब्लैक प्लस आपको यहाँ पे मिल जाएगा बॉडी कलर जो कि इलेक्ट्रिक ब्लू है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे आपको साइड लाइन सिग्नल मिलेगा और नीचे आपको यहाँ पे छोटा सा अगर आप देखें गौर से तो यहाँ पे आपको कैमरा दिया गया। बेसिकली ये 360 डिग्री कैमरा, इस गाड़ी में 360 डिग्री कैमरा मौजूद है जो कि बहुत ही ज़्यादा आला ऑप्शन है भाई, ठीक है। अब ज़रा हम आते हैं इसकी डोर की तरफ। अब ज़रा डोर हैंडल चेकआउट कर सकते हो, सिल्वर में दिया गया जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। यहाँ पे आपको वही मिल जाएगा इसका स्मार्ट एंट्री सिस्टम। ओपन करते हैं इसके डोर को, या आप इसकी डोर की लुक चेकआउट कर सकते हो। और ये है अभी कुछ इसका इंटीरियर, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत इंटीरियर है, ठीक है। इंटीरियर में बैठेंगे तो आपको प्रॉपर डिटेल से दिखाएंगे। सीट आप चेकआउट कर सकते हो इसकी। बाकी अब ज़रा डोर को बंद कर देते हैं, ठीक है। बाकी ऊपर एयर पैस इंस्टॉल है। इसके ज़रा रियर डोर को ओपन करते हैं। यार एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगती है कि प्रॉपर 90 डिग्री पे इसके डोर ओपन होते हैं, जिसकी वजह से अंदर बैठना और निकलना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। आप इसकी रियर सीट चेकआउट कर सकते हो और फैब्रिक में है जो कि बहुत ही अच्छी बात है यार। फैब्रिक आपको पता है पाकिस्तानी इन्वायरमेंट के मुताबिक काफ़ी अच्छा भी रहता है। रियर पे स्पेस देख के ना मैं हर बार मतलब हर बार मैं कहता हूँ कि यार ये कैसे हो सकता है, इतनी ज़्यादा स्पेस आपको एक छः साठ सीसी गाड़ी में मिल जाती है, इतनी में हाल में आपको एक सेडान में भी नहीं मिलती। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। बाकी डोर की लुक चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको डोर ओपनर, पावर विंडो, नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर भी दिया गया है। चलें इसके डोर को बंद करते हैं।
अब ज़रा आपको दिखाते हैं इसकी रियर से लुक, ये आप चेकआउट कर सकते हो, रियर से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। एलईडी इसमें आपको टेल लैम्प दिया गया और काफ़ी बड़े साइज़ का, आपको पता है कि जो Move है उसमें काफ़ी बड़े साइज़ का इसमें टेल लैम्प मौजूद होता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बाकी रियर पे आपको वाइपर दिया गया है, ऊपर स्टॉप लैम्प, ऊपर स्पॉइलर, एंटीना आपको मिल जाएगा, ठीक हो गया। और प्राइवेसी ग्लास होते हैं आपको पता है इसके, जैसे कि आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपको Move की बैजिंग मिलेगी, नीचे आपको पार्किंग सेंसर दिए गए हैं। और यहाँ पे जैसे फ्रंट पे आपको गार्निशिंग दी गई थी फॉग लैम्प के साउंड पे, और ये पे भी गार्निशिंग मौजूद है, बट यहाँ पे रिफ्लेक्टर मौजूद है। और नीचे आप डिफ्यूज़र भी चेकआउट कर सकते हो छोटा सा, जो कि बहुत ही अच्छी लुक दे रहा है। ज़रा हम इसका ट्रंक भी ओपन करके आपको दिखाते हैं, ये आप चेकआउट कर सकते हो कुछ इसका ट्रंक। स्पेस की बात करें तो क्योंकि यार छः सौ साठ सीसी गाड़ी है तो ट्रंक में थोड़ी स्पेस कम होती है। बाकी मेरे ख्याल में जितनी आपको आगे स्पेस मिल रही है, रियर पे थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना बनता है, ठीक है। बाकी इतनी कोई टेंशन नहीं है, आप सीट को इजीली फोल्ड करके अपनी स्पेस को बढ़ा भी सकते हो, ठीक है। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है जब गाड़ियों में, ये आप चेकआउट कर सकते हो। अब आप यहाँ पर जितना भी लगेज रखना चाहते हो तो आप ईजिली रख सकते हो। इसको हम वापस ऊपर कर देते हैं तो इस तरह वापस आ जाएंगी, ठीक है। और रिक्लाइन का भी ऑप्शन मौजूद होता है, वैसे ज़्यादातर गाड़ियों में नहीं होता, बट जापानी छः सौ साठ सीसी में रिक्लाइन का भी ऑप्शन मौजूद है रियर पे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। और अब बंद करते हैं इसके ट्रंक को, ठीक हो गया। इस तरह बंद करेंगे भाई इसके ट्रंक को, ये इसका ट्रंक बंद हो गया। इस साइड से भी आप इसकी कुछ प्रोफाइल चेकआउट कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लुक है। और क्योंकि ये बॉक्सी टाइप लुक होती है गाड़ी की, इसलिए इतने प्रोनाउंस कट नहीं होते, बट थोड़े बहुत आपको इसमें कट्स दिए गए हैं, ठीक है। बाकी बस ये है कुछ इसकी आउटलुक, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। बाकी 14 इंच आपको बताया था इसमें अलॉय व्हील्स हैं, डनलप के टायर इंस्टॉल है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा डाउन होती है, आप देख सकते हो, जिसकी वजह से इसकी जो स्टेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। एवरेज भाई आपको पता है छः साठ में एवरेज तो कमाल ही मिलने वाली है आपको, ठीक है। बाकी इसके इंटीरियर में चलते हैं, ज़रा इंटीरियर से आपको गाड़ी दिखाते हैं। उससे पहले हम इसका बॉनेट ओपन करेंगे, आपको ज़रा इसका इंजन में दिखाएंगे, इंजन का क्या सीन है भाई। ओ सॉरी, यहाँ पे होता है इसका बॉनेट ओपनर, काफ़ी छोटा सा बॉनेट होता है, आपको ओपन करके दिखाते हैं भाई। बस ये है इसका 660cc इंजन, जो कि काफ़ी अच्छी फिनोमिनल पावर के साथ मौजूद होता है, ठीक है। कुछ लोग समझते हैं कि यार छः सौ साठ में पावर नहीं होगी, बट मैंने ड्राइव जहाँ तक किया है ना, तो मुझे इतना कोई फ़र्क नहीं नज़र आया छः सौ साठ में और हज़ार में, क्योंकि इसकी जो पावर टू वेट रेशियो है ना वो बहुत ही ज़्यादा लेवल की होती है। क्योंकि यार एक गाड़ी बनाई है उन्होंने, जापान में चल रही है, हर मुल्क में चल रही है। जापानी गाड़ियाँ इसलिए बहुत ज़्यादा लोग बाई करते हैं क्योंकि इनमें आपको पता ही नहीं, मतलब आपको फील ही नहीं होता कि यार ये छः सौ साठ है, ठीक है। आपको पावर बहुत ही मज़े की पावर मिल रही होती है, उसके साथ साथ आपको हर चीज़ मतलब एक नॉर्मल आपकी जगह भी मिल रही होती है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है, ठीक है। मैंने देखा है लोग छः साठ के साथ रेसें लगा रहे होते हैं, तो ये चीज़ है कि यार पावर बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है इन गाड़ियों में, ठीक है। अ, बाकी Daihatsu का इंजन भी बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है, जैसे कि Toyota के रिलायबल है, इसी तरह Daihatsu के इंजन भी बहुत ही ज़्यादा रिलायबल होते हैं और उसके साथ साथ आपको एवरेज भी बहुत ही कमाल की देते हैं। तकरीबन तेईस से लेके पच्चीस तक ये आपको एवरेज देगी, जो कि मेरे ख्याल में यार बहुत ही ज़्यादा एवरेज है। बाकी डिपेंड आप पे करता है, आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, आप जिस तरह ड्राइव करते हैं उस तरह आपको एवरेज मिलेगी। अब चलते हैं ज़रा इसके इंटीरियर में, पॉइंट को बंद करते हैं।
इसके इंटीरियर में चल के आपको बाकी की फर्दर डिटेल्स देते हैं। ये है इसका कुछ इंटीरियर, आपको प्रॉपर डिटेल से बताते हैं कि इसके इंटीरियर में क्या क्या चीज़ें मौजूद है। डैशबोर्ड से स्टार्ट करते हैं, आप इसका डैशबोर्ड चेकआउट कर सकते हो। एस आर एयर बैग यहाँ पे आपको दिया गया डैशबोर्ड पे और उसके साथ स्टीयरिंग व्हील पे मौजूद है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील है, एस आर एस एयर बैग इसे मौजूद है। सेंटर में आपको Daihatsu का लोगो मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सिल्वर के हाईलाइट्स जैसे कि बाहर से अपने डोर में देखे थे, डोर पे ही मौजूद थे और यहाँ पे इसके स्टीयरिंग व्हील में मौजूद हैं जो कि थोड़ा सा मैच आउट कर रहे हैं। बाकी पावर मोड आपको मिल जाएगा और वॉल्यूम के कंट्रोल्स हैं, मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे भाई कुछ इसका मीटर सेंटर में स्क्रीन दी गई है जिसमें अभी दिखा रहे हैं कि भाई डोर ओपन है। ज़रा मैं इसको क्लोज करके अब आप चेकआउट कर सकते हो, वो डोर वाला साइन चला गया। बाकी आपको 140 पे इसकी टॉप स्पीड मिल जाएगी और आठ हज़ार आपको आरपीएम दिया गया है। और एक चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है कि इसके जो डायल्स हैं इसमें आपको ये क्रोम के हाईलाइट्स दिए गए हैं, उसके साथ साथ सेंटर में एलईडीज लगाई गई हैं जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव लुक देती हैं, ठीक है। और डोर की तरफ आते हैं, आपको ज़रा प्रॉपर डोर भी दिखाते हैं, ये आप चेकआउट कर सकते हो डोर पर क्या क्या मौजूद है। पहले तो आपको यहाँ पे कार्बन फाइबर का टेक्सचर मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अराउंड द ये आप डोर ओपनर आपको कार्बन फाइबर दिया गया, उसके साथ अल्यूमिनियम फिनिश भी दी गई है। क्रोम के हाईलाइट्स इसके क्या कहते हैं डोर ओपनर पे मौजूद हैं। नीचे आते हैं, यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, आपको वही मिलेंगे रिट्रैक्टेबल ओ आर वी एम, उसके साथ साथ पावर विंडो मिल जाएंगी। ड्राइवर साइड वाली ऑटो है, बाकी तीनों पावर हैं, विंडो लॉक का बटन मौजूद है इस पर। बाकी नीचे अगर आ जाए स्पीकर बॉटल होल्डर मौजूद है, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, आपको पुश स्टार्ट का ऑप्शन दिया गया। नीचे बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल्स हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल है, रडार सिस्टम है। और एक चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी भाई, ये ऑप्शन है बहुत ही कमाल का है। जो ड्राइवर साइड वाली सीट है वो हीटेड है और हेडलाइट के लेवल को सेट कर सकते हैं, ब्राइटनेस को, ठीक है, मतलब ऊपर नीचे आप करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं, हेडलाइट ऑटो भी कर सकते हैं, ठीक है, रडार सिस्टम, सारी चीज़ें इसमें मौजूद है। बाकी यहाँ पे आप कप होल्डर भी चेक कर सकते हो। इसके साइड पे भी आपको प्रॉपर कार्बन फाइबर दिया गया है। अगर आप कोई अपनी कोल्ड ड्रिंक वगैरह यहाँ पे रखते हैं तो भाई एसी की आवाज़ है वो भी ठंडी होती रहेगी, ठीक है। बाकी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, क्लाइमेट कंट्रोल की तरफ आ जाएं, डिजिटल क्लाइमेट कंट्रोल इसमें मौजूद है, मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी एसी की हवा वगैरह को यहाँ पे सेट कर सकते हो आप, ठीक है, क्लाइमेट सेट कर सकते हैं। इधर आते हैं भाई, यहाँ पे आपको हैजल लाइट का बटन मिल जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑक्स वगैरह लगा सकते हैं, ठीक है, यूएसबी लगा सकते हैं। यहाँ पे भी छोटी सी स्पेस दी गई, मोबाइल वगैरह आप यहाँ पे रखना चाहे तो वो भी आप रख सकते हैं। बाकी यहाँ पे पूरा आपको कार्बन फाइबर दिया गया जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। ज़्यादातर मैंने नहीं देखा कि कार्बन फाइबर दिया जाता है, बट इसमें मौजूद है क्योंकि ये लेटेस्ट मॉडल है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी मॉडल है और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की इंपोर्ट है, लेटेस्ट इंपोर्ट गाड़ी है ये, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर भी स्पेस मौजूद है, नीचे ग्लव बॉक्स में भी स्पेस मौजूद है। यहाँ पे आपको कप होल्डर मिल जाएगा, ठीक है, मतलब हर चीज़ आपको प्रॉपर मिलने वाली है, ठीक है। डोर कार्ड आप इसका चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। सीट की तरफ आते हैं, सीट यार मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगी है, प्रॉपर सोफा सीट है, ये आप चेकआउट करो, ठीक है। प्रॉपर भाई आपको सोफा सीट मिलेगी फ्रंट पे, ठीक हो गया। और रियर तो भाई, रियर पे तो मज़ा ही अलग है ना, रियर पे इतनी आपको स्पेस मिलती है कि आप ऐसे लगेगा कि आप अपने डाइनिंग रूम में बैठे हुए हो सुकून से, मतलब आप जैसे एक सोफा होता है घर का उस पर आप रिलैक्स करके बैठते हो, इसी तरह इसकी जो रियर है उस पर आप कंफर्टेबली बैठे हो, फ्रंट तो वैसे भी कंफर्टेबल होता ही है, ठीक है। बाकी ऊपर आ जाए तो सनशेड आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे मौजूद है वैनिटी मिरर के साथ, ऊपर लाइट्स दी गई हैं और इधर भी सनशाइन वेंटी में मौजूद है। रियर भी मेरा आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। यार ये छह सौ साठ सीसी गाड़ी जो ना आपकी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने वाली है। मतलब हेडरूम का प्रॉब्लम होता है, आप चेकआउट कर सकते हो भाई, हेडरूम तो इतना ज़्यादा है। लेग रूम की प्रॉब्लम होती है, आगे और पीछे दोनों भाई लेग रूम इतना ज़्यादा है, ठीक है। फ्रंट रियर दोनों आप रिक्लाइन कर सकते हो, ठीक है। कंट्रोल्स की बात करें, ऑटोमेटिक मिल रहा है आपको, डिजिटल क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है, ठीक है, खूबसूरत मीटर मिल रहा है, एलईडी हेडलैम्प्स मिल रहे हैं, मतलब एक गाड़ी में आपको फुल पैकेज मिल रहा है, 360 डिग्री कैमरा मिल रहा है, ए टू जेड यार सब चीज़ इसमें मौजूद है। इलेक्ट्रिक ब्लू कलर है और मैंने बहुत कम ये कलर देखा है, ठीक है। और लाइक अ ब्रांड न्यू गाड़ी है, बारह हज़ार में हमें कुछ चली हुई है, ठीक है। लाइक अ ब्रांड न्यू यार, बारह हज़ार चली हुई और जापान से डायरेक्ट पाकिस्तान में और इसी शोरूम पे आई हो, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है, ठीक है। बाकी मुझे अपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको ये गाड़ी किस तरह की लगी है, ठीक है। इसकी डिटेल की बात कर लेते हैं आपको यार, ज़रा बाहर चल के एक दफ़ा ब्यूटी भी दिखाते हैं और आपको ज़रा इसकी डिटेल भी बता देते हैं कि क्या डिटेल है प्रॉपर इस गाड़ी की। यार मेरे ख्याल में बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है ये गाड़ी, ठीक है। जिस बंदे को चाहिए कि यार मैंने गाड़ी लेनी है और फुल ऑप्शन लेनी है तो उसके लिए भाई ये Daihatsu Move Custom आपको एवरेज मिलेगी, आपको पावर मिलेगी, ईच एंड एवरीथिंग आपको इस गाड़ी में मिलने वाला है। चलें बाहर चलते हैं, आपको प्रॉपर इसकी डिटेल देते हैं। जी नेक्स्ट डे, कल जैसे मैं यार गाड़ी से बाहर निकला, मैंने आपको डिटेल बताता हूँ। भाई आईफोन की बैटरी डेड होगी, मैं आपको फिर नहीं दिखा सका, ज़ाहिर सी बात है यार मैं फिर कैसे करता, मैंने कहा घर आके चार्ज करके फिर जाऊँगा, और ऊपर शाम भी होगी तो आपको पता शाम को वीडियो भी अच्छी नहीं बनती, तो मैंने कहा चल नेक्स्ट घर जाके आपको प्रॉपर डिटेल से बता देंगे क्या डिटेल है भाई Daihatsu Move Custom की। अभी आपको बताते हैं भाई डिटेल। 2020 मॉडल है, 2023 इंपोर्ट है भाई, फुल ऑप्शन गाड़ी है, पुश स्टार्ट से लेके climate control, traction control, radar system, each and everything उसमें मौजूद था। ऊपर से जो उसकी लुक थी, आया है इलेक्ट्रिक ब्लू आपके भाई के दिल को छू गया था भाई। बहुत मज़े की गाड़ी थी यार और चली भी बहुत कम थी। मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है अगर कोई बंदा अपने लिए, अपने घर के लिए देखना चाह रहा है तो। ऊपर से भाई अभी 2023 की फ्रेश इंपोर्ट है तो गाड़ी भी बिल्कुल ब्रांड न्यू इंपोर्ट हुई है। बाकी व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब मस्ट है। आपको इस तरह इंशाल्लाह रिव्यूज़ लेके मिलते रहेंगे, बहुत ज़्यादा रिव्यूज़ आगे आने वाले हैं, टेंशन फ्री हो जाए आप, ठीक है। थोड़ी सी तबीयत खराब थी, बुखार शुखार था, अब उतर गया भाई, अब इंशाल्लाह धड़ाधड़ रिव्यू भाई फेंकूंगा, आपने टेंशन नहीं लेनी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना, आपको नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।